नमस्कार दोस्तों, देखिए आयकर विवरण प्रपत्र जो भी सरकार सरकारी कर्मचारी उसको फिलअप करते हैं और मकान किराए में छूट प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आयकर विवरणी प्रपत्र के साथ मकान किराए की रसीद अपने मकान मालिक से ले करके उसको अटैच करना अनिवार्य है। अगर आप अटैच नहीं करते हैं तो आपको मकान किराए में छूट प्राप्त नहीं होगी। तो सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि हम मकान किराया जो आप पे करते हैं वार्षिक और मंथली, उसको कितना मकान किराया पे करने पर आपको एचआरए में छूट प्राप्त होती है। आज ये वीडियो इस विश्लेषण के पर आधारित है। तो देखिए, सबसे उत्तम एक सूत्र आपको मैं बता रहा हूँ। अगर आपको वार्षिक किराया और मासिक किराया पता करना है कि कितने किराए पर हमारे एचआरए की छूट हमको प्राप्त हो जाएगी, तो देखिए वो फार्मूला है वार्षिक किराया का बराबर होता है टोटल बेसिक 12 महीने का जो भी आपका बेसिक है टोटल उसको कर लीजिए, प्लस टोटल डीए जो आपको 12 महीने में जो जो डीए आपको प्राप्त हुए हैं वो टोटल कर लीजिए, उन दोनों को ऐड कर दीजिए, total basic plus total DA, और इन दोनों का टोटल करके 10% उसका निकालिए। 10% 10% उसका फाइंड आउट करने के बाद उसमें ऐड करना है टोटल एचआरए, जो आपको हाउस रेंट अलाउंस प्राप्त होता है मंथली, वो पूरा वार्षिक टोटल कर लीजिए, तो उसको एचआरए को इसमें आप ऐड कर देंगे। तो total basic plus total DA का ten percent plus total HRA, ten percent निकालने के बाद फिर उसको टोटल एचआरए को उसमें ऐड करना है। ठीक है, ये तो हो गया वार्षिक किराया, आपको प्राप्त पता चल जाएगा कि इतना वार्षिक किराया अगर आप देते हैं तो आपको एचआरए की छूट प्राप्त हो जाएगी, अगर इतना नहीं देते हैं तो आपको प्राप्त नहीं होगी। अब जैसे मासिक किराया निकालना है तो इतना वार्षिक किराया निकालने के बाद उसमें 12 से डिवाइड कर दीजिए, तो आपको वा इसका जो है मंथली वाला जो रेंट है ये आपको पता चल जाएगा। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे 5 लाख आपका बेसिक है, टोटल किया आपने 5 लाख बेसिक, डीए अस्सी हज़ार, इन दोनों को ऐड करने के बाद इसका 10% निकाल लीजिए और इसमें प्लस एचआरए ऐड कर दीजिए 20,000, ठीक है, इन दोनों, इन सबको हमने टोटल किया तो अठहत्तर हज़ार रुपये आया। ठीक है, आपको जो HRA की जो प्राप्त हो रहा है बीस हज़ार रुपये, ये छूट आपको कब प्राप्त होगी? जब आप किराया पे करते हैं वार्षिक अठहत्तर हज़ार रुपये वार्षिक ईयरली अगर आप पे करते हैं तभी आपको HRA जो बीस हज़ार है टोटल बारह महीने का, ये छूट आपको, ये एग्जम्पशन आपको तभी प्राप्त होगा जब आप अठहत्तर हज़ार रुपये पे करते हैं। और यदि आप मासिक इसका निकालना चाहें तो इसमें ट्वेल्व से डिवाइड कर दीजिए तो देखिए छः हज़ार पाँच सौ रुपये आ गया। यानी कि मंथली आपको छः हज़ार पाँच सौ रुपये अपने मकान मालिक को पे करना पड़ेगा, या उसको वार्षिक शो करना है तो अठहत्तर हज़ार रुपये शो करने पड़ेंगे, तब आपको ये HRA जो बीस हज़ार मिल रहा है, ठीक है, ये जो गवर्नमेंट दे रही है, तभी आपको छूट प्राप्त होगी, अन्यथा की स्थिति में नहीं प्राप्त होगी। अगर आप पैंसठ सौ से नीचे की आप रसीद लगाते हैं, छः हज़ार या छः हज़ार रुपये मंथली की लगाते हैं, तो बारह छः बहत्तर, बहत्तर हज़ार रुपये वार्षिक लगाते हैं, तो आपको ये जो बीस हज़ार की छूट है ये प्राप्त नहीं होगी। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे। किसी से कुछ भी अगर आपका इतना बन रहा है मकान किराया तो तो आपको मकान किराए में छूट मिलेगी, अन्यथा की स्थिति में नहीं। ठीक है दोस्तों, अपने अपने रेंट को चेक कर लीजिए, अपना HRA चेक कर लीजिए। अगर आप इस दायरे में आ रहे हैं तो मकान किराए की रसीद लगाइए, अन्यथा की स्थिति में आपको छूट प्राप्त होने वाली नहीं है और मकान किराए की रसीद लगाने से कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये इसका फार्मूला होता है, बेसिक प्लस डीए का ten percent plus H R A, ये हो जाएगा आपका वार्षिक। मंथली निकालना है तो इसमें ट्वेल्व से डिवाइड कर दीजिए। ओके, नमस्कार दोस्तों, thank you, bye bye.